स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से Meri Bhojanshala में। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू पालक की एक बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी की recipe. तो आइए दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। aalu palak ki sabji banane के लिए मैंने यहाँ पर गैस पर एक कढ़ाई रखी है और इसमें मैंने डेढ़ गिलास करीब पानी डाला है। पानी में हम अच्छा सा उबाल आने देते हैं। पानी में यहाँ पर उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं पालक। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पालक ली है और पालक के मोटे डंठल को हटा दिया है। अब हम इसे ढक देते हैं और इसे तीन से चार मिनट पानी में ही पकने देते हैं। तो अब हमारे यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं पालक यहाँ पर अच्छे से गल चुकी है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इस पालक को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। और अब हम इसके ऊपर डाल देते हैं आधा गिलास ठंडा पानी और पालक को हम यहाँ पर थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो पालक ठंडी होती है तब तक के हम यहाँ पर सब्जी के लिए ग्रेवी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और इसमें दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। साथ ही में दो हरी मिर्ची डालेंगे और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको मैंने कद्दूकस करके डाला है। तो सभी को यहाँ पर अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और अब हम इसी जार में डाल देते हैं उबला हुआ पालक और पालक को भी हम अच्छे से पीस लेते हैं। तो पालक का यहाँ पर स्मूथ पेस्ट बनकर के तैयार है। अब हम बनाते हैं सब्जी। गैस चालू करके मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें हम डालेंगे चार चम्मच तेल और तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाता है इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम आलू लिए हैं और आलू को कुकर में डाल करके एक सीटी लगाई है। तो आलू को हमें केवल 80 परसेंट तक ही बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा नहीं बॉईल करना है। और अब हम आलू को इस तरीके से मीडियम आंच पर चलाते हुए सुनहरी होने तक फ्राई कर लेते हैं। सब्जी में अगर हम आलू को इस तरीके से फ्राई करके डालते हैं तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आलू को यहाँ पर फ्राई करने के बाद में कढ़ाई में बहुत ज़्यादा तेल है तो इसमें से हम थोड़ा सा तेल अलग निकाल देते हैं और दो चम्मच तेल हम इसी में ही रहने देते हैं। तो तेल हमारा यहाँ पर पहले से ही गर्म था, इसलिए मैंने इसमें डाला है चुटकी भर हींग, आधा चम्मच जीरा डाला है और आधा चम्मच राई के दाने डाले हैं और साथ ही में मैंने यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियाँ डाली है। तो लहसुन को मैंने यहाँ पर काट के नहीं डाला है, आप चाहे तो इसे काट करके डाल सकते हैं या फिर आप इसे पीस करके भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक छोटे साइज का प्याज लिया है और उसको मैंने बारीक काट करके डाला है। तो अब हम गैस को धीमा करते हुए प्याज को इस तरीके से चलाते हुए कुछ सेकंड तक भून लेते हैं ताकि प्याज का कच्चापन खत्म हो जाए।
तो प्याज हमारा यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसका हल्का सा कलर भी बदल गया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर डाला है चुटकी भर हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर और इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डाला है। इस सब्जी को बनाने में मैंने लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। सारे मसालों को यहाँ पर अच्छे से मिला लिया है। और अब मैंने इसमें डाला है टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार किया था और इसे भी हम यहाँ पर अच्छे से मिला लेते हैं। और इसे मिलाने के बाद में अब हम इसे कुछ देर के लिए ढक देते हैं ताकि टमाटर का कच्चापन खत्म हो जाए। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसे दो मिनट के लिए ढक करके पकाया था। टमाटर यहाँ पर अच्छे से पक चुका है और ग्रेवी से तेल भी अलग नज़र आने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं पालक का पेस्ट जो हमने पालक को उबाल करके तैयार किया है। और साथ ही में अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कटोरी पानी डाला है। एक बार हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं फ्राई किए हुए आलू और साथ ही में एक चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और अब हम इसमें डाल देते हैं दो सूखी खड़ी लाल मिर्ची। मिर्ची को इस तरीके से चूरा करके डालेंगे। इस तरह से चूरा करके डालने से इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। एक बार हम सभी को यहाँ पर मिला लेते हैं। और अब हम इसे ढक देते हैं और धीमी आंच पर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकने देते हैं। दो मिनट पकाने के बाद में अब हमारी aalu palak ki sabji बनकर के तैयार है। सब्जी की बहुत ही बढ़िया सी महक आ रही है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इस सब्जी को हम एक प्याले में निकाल लेते हैं। आप इस सब्जी को पूरी पराठे या चपाती या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सब्जी खाने में सच में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यदि आपको मेरी आज की recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, Meri Bhojanshala को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर से दबाएं। मिलते हैं एक नई recipe के साथ।